Punjab Congress की ओर से लखीमपुर जा रहे navjot singh sidhu को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। सिद्धू पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे चुके हैं, लेकिन जब पंजाब कांग्रेस के नेताओं का काफिला लखीमपुर रवाना हुआ तो उसकी अगुवाई सिद्धू ने की। लेकिन लखीमपुर पहुंचने से पहले ही पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। पुलिस ने जब उन्हें बस में बिठाया तो सिद्धू ने नीचे खड़े पार्टी कार्यकर्ताओं से हाथ मिलाया। उनके अलावा पंजाब के कई मंत्रियों और कांग्रेस नेताओं को भी पुलिस बस में बैठाकर साथ ले गई। इससे पहले सिद्धू पंजाब कांग्रेस के नेताओं के साथ जैसे ही उत्तर प्रदेश के सहारनपुर पहुंचे, पुलिस उनके रास्ते में किसी दीवार की तरह खड़ी हो गई, जिसके बाद शुरू हुई जोर आजमाइश। बैरिकेडिंग करके तैयार खड़ी पुलिस को छकाने के लिए सिद्धू और उनके साथ आए लोगों ने हर मुमकिन कोशिश की। पहले धक्का मुक्की हुई और फिर कांग्रेस के कुछ लोग बैरिकेड पर चढ़ गए। जो नहीं चढ़ पाए वो उन्हें गिराने की कोशिश करने लगे। अपने साथ आए लोगों का जोश बढ़ाने में सिद्धू भी पीछे नहीं रहे।
सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है।
एक बार तो ऐसा हुआ कि सिद्धू और पुलिस वालों की बहस तक हो गई और सिद्धू जिद पर अड़ गए कि वो लखीमपुर जाकर ही मानेंगे, लेकिन पुलिस नहीं मानी। लखीमपुर के मौजूदा हालात की वजह से प्रशासन ने कुछ गिने चुने नेताओं को ही वहां जाने की इजाजत दी, जिनमें राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के अलावा अखिलेश यादव जैसे नेता शामिल हैं। इस बीच सिद्धू का काफिला अचानक ही लखीमपुर जाने के लिए निकल पड़ा और प्रशासन से इजाजत नहीं मिलने की वजह से पुलिस ने उन्हें रोक दिया। सहारनपुर में पुलिस की सख्ती के बीच एक मौका तो ऐसा आया जब सिद्धू के साथ आए लोगों ने पुलिस को चकमा दे दिया और एक तरफ से आगे बढ़ने का रास्ता बना लिया, जिससे सिद्धू और दूसरे कई नेता आगे बढ़े, लेकिन जो वो चाहते थे वो नहीं हो पाया। पुलिस उन्हें और उनके साथ आए कई नेताओं को पकड़कर थाने ले गई। सिद्धू जब मोहाली एयरपोर्ट के बाहर से लखीमपुर जाने के लिए निकले तो पहले उन्होंने वहां मौजूद कार्यकर्ताओं से बात की और किसानों के हक की लड़ाई लड़ने का दम भरते हुए नारे लगवाए। यही नहीं, उन्होंने ये संकेत भी दे दिए कि अगर उन्हें कहीं रोका गया तो भी वो पीछे नहीं हटेंगे।
कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, कर्तव्य पथ पे डटे रहेंगे।
इस दौरान उनका साथ देने चरणजीत सिंह चन्नी भी वहां पहुंचे, जिनका जोश भी हाई नजर आया।
सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है।
जिसके बाद गाड़ियों का काफिला वहां से निकल पड़ा और कहा जा रहा है कि उनके काफिले में हजारों गाड़ियां शामिल थीं, लेकिन किसानों की लड़ाई लड़ने की बात कर रहे सिद्धू को पटियाला में किसानों के ही विरोध का सामना करना पड़ गया। सिद्धू का काफिला जैसे ही वहां पहुंचा, किसानों ने उनका रास्ता रोक लिया और सिद्धू और दूसरे नेताओं को काले झंडे दिखाने लगे। एक गाड़ी के तो वो आगे ही आकर खड़े हो गए और उसके आगे के हिस्से पर मारने लगे। यही नहीं, उन्होंने गाड़ियों पर लगे पोस्टर भी फाड़ डाले। सिद्धू का काफिला जब तक वहां से गुजरा वो नारे लगाते रहे।
लखीमपुर में 4 किसानों की मौत के बाद वो सियासत का केंद्र बन चुका है। राहुल और प्रियंका पहले ही इस राजनीतिक लड़ाई में कूद चुके हैं, जिसके बाद सिद्धू भी इस जंग का हिस्सा बनने लखीमपुर निकल पड़े। उधर अखिलेश यादव ने लखीमपुर में पीड़ित परिवारों से मुलाकात की। प्रशासन ने कहा था कि अखिलेश समेत 5 लोग लखीमपुर जा सकते हैं और उन्होंने वैसा ही किया। पार्टी के 5 लोगों के साथ वो लखीमपुर पहुंचे और उन किसानों के परिवार वालों से मिले जिनकी मौत गाड़ी से कुचले जाने की वजह से हुई। अखिलेश यादव जब वहां पहुंचे तो वो एक पीड़ित परिवार के साथ जमीन पर बैठ गए और उनसे बात करने लगे। बातचीत थोड़ी लंबी चली। मीडिया के जमावड़े और गांव वालों की भीड़ के बीच ये तो सुनाई नहीं दिया कि क्या बात हो रही है, लेकिन पीड़ित परिवार को देखकर ये जरूर लगा कि वो अखिलेश से अपना दुख दर्द बांट रहा है।
अखिलेश यादव लखीमपुर हिंसा में मारे गए किसान लवप्रीत सिंह के घर पर पहुंचे हैं, जहां पर उन्होंने परिजनों से मुलाकात करने के बाद अब अन्य लोगों से मुलाकात कर रहे हैं।
लखीमपुर जाने से पहले अखिलेश ने एक बार फिर ये मांग दोहराई कि आरोपियों की जल्द गिरफ्तारी हो।
जो नामजद हैं, जिन लोगों ने ऐसी घटना की है, वो जेल जाएं।
लखीमपुर में हिंसा के बाद से ही अखिलेश और दूसरी पार्टियों के नेता वहां जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन हालात की गंभीरता की वजह से उन्हें प्रशासन से इजाजत नहीं मिली थी और जब बात संभली तो चुनिंदा नेताओं को वहां जाने दिया गया। वहीं lakhimpur kheri में नेताओं के दौरे के बीच केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के घर पर पुलिस ने नोटिस चिपका दिया। किसानों की मौत के मामले में उनके बेटे आशीष मिश्रा आरोपी हैं और पुलिस ने उनके घर पर जो नोटिस चिपकाया उसमें लिखा गया कि आशीष मिश्रा पुलिस लाइन में हाजिर हों और अपना बयान दर्ज करवाएं। नोटिस में आशीष मिश्रा को हाजिर होने की तारीख भी दे दी गई और लिखा गया कि वो 8 अक्टूबर को खुद पुलिस लाइंस पहुंचे और वहां न केवल मौखिक बल्कि लिखित में भी अपना बयान दें। साथ ही आशीष मिश्रा से सबूत पेश करने को भी कहा गया। आशीष मिश्रा अपने मोबाइल में कई वीडियो मीडिया को दिखाकर ये कहते रहे हैं कि घटना के वक्त वो मौके पर मौजूद नहीं थे। माना जा रहा है कि पुलिस उनसे उन्हीं सबूतों के बारे में बात करने वाली है। इससे पहले खबर आई कि लखीमपुर केस में आरोपी आशीष मिश्रा को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस ने कई टीमें बना ली। न्यूज़ 18 के अजीत सिंह की रिपोर्ट है कि आशीष मिश्रा को गिरफ्तार करने के लिए जो टीमें बनाई गईं वो उनकी तलाश करेंगी, क्योंकि उन्होंने न अदालत में सरेंडर किया है और न ही पुलिस के सामने पेश हुए हैं। कहा तो यह भी जा रहा है कि आशीष मिश्रा फरार हो चुके हैं, जिन्हें ढूंढने के लिए पुलिस ने कई टीमें बनाई जो जगह जगह छापे मारेंगी और उन्हें गिरफ्तार करने के बाद उनका बयान दर्ज होगा।
कहा जा रहा था कि वो सरेंडर करेंगे, लेकिन अब तक ऐसा हुआ नहीं। आईजी रेंज लखनऊ की माने तो आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी की जाएगी।
इस बीच लखीमपुर हिंसा मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार से स्टेटस रिपोर्ट मांगी। न्यूज़ 18 के एहतशाम खान की रिपोर्ट है कि लखीमपुर हिंसा मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार से पूछा कि अब तक कितने लोगों के खिलाफ केस दर्ज हुआ और कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया।
इस पर यूपी सरकार की वकील गरिमा प्रसाद ने कोर्ट को बताया कि मामले में एफआईआर दर्ज हो चुकी है और न्यायिक जांच के आदेश भी दिए जा चुके हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार की वकील से कहा कि उन पर केस की जांच ठीक से न करने के आरोप लग रहे हैं, इसलिए राज्य सरकार इस मामले में स्टेटस रिपोर्ट दाखिल कर सुप्रीम कोर्ट को पूरी जानकारी दे। सुबह इस मामले को की फिर से सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। सौ बात की एक बात यह कि lakhimpur kheri की घटना के बाद विपक्षी दलों के नेताओं पर बीजेपी ने राजनीतिक रोटियां सेकने का आरोप लगाया था और अब विपक्षी दल उसी आरोप को सही साबित करते भी दिख रहे हैं, क्योंकि विपक्ष जिन सवालों के जवाब सरकार से मांग रहा है वो एक दिन बाद सुप्रीम कोर्ट में सामने आ जाएंगे, क्योंकि दो वकीलों की चिट्ठी का संज्ञान लेते हुए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इस मामले की सुनवाई शुरू कर दी है और विपक्षी दलों के नेताओं ने भी माना कि सुप्रीम कोर्ट से उनको न्याय मिलने का पूरा भरोसा है, लेकिन वो lakhimpur kheri में मारे गए किसानों और पत्रकार के घर जाने की जिद छोड़ने के लिए तैयार नहीं है।